हेलो स्टूडेंट, कैसे हो सभी? उम्मीद करूंगा सभी ठीक ठाक होंगे। भी सभी को गुड मॉर्निंग। आज हमारा हरियाणा सीटी की तरफ से एनसीईआरटी की science biology test series number second है। इससे पहले एक टेस्ट सीरीज करा दी और केमिस्ट्री के लिए भी आपको पांच क्लासें प्रोवाइड करवा दी। तो चलिए फिर आपका कीमती टाइम बर्बाद नहीं करते हुए डायरेक्ट क्लास को शुरू करते हैं और सारे के सारे क्वेश्चन एग्जाम कॉर्नर से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। क्वेश्चन नंबर वन क्या कहता है अभी, किस कोशिकाओं को कोशिका का मास्टर कहा जाता है? भी very very most important question, किस कोशिका को कोशिका का मास्टर कहा जाता है? राइट आंसर की अगर बात करें ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अभी नाभिक। और यहीं पर पूछ ले कोशिका का पावर हाउस यानी कि कोशिका का पावर हाउस या फिर कोशिका का ऊर्जा घर भी, तो हो जाएगा हमारा माइटोकॉन्ड्रिया भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टू क्या कहता है, किसी कोशिका में मौजूद सबसे बड़ा कोशिकांग कौन सा होता है? भी किसी कोशिका के अंदर मौजूद सबसे बड़ा कोशिकांग क्या होता है? राइट आंसर की अगर बात करें हमारा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा भी नाभिक भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कहता है अभी, निम्नलिखित में से किस कोशिकांग को कोशिका का प्रोटीन कारखाना कहा जाता है या कोशिका को प्रोटीन कारखाना कहा जाता है? Very very most important question, protein factory या फिर प्रोटीन कारखाना, तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अभी राइबोसोम भी। और इस क्लास की pdf टेलीग्राम पर मिल जाएगी जिसका लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है। क्वेश्चन नंबर फोर क्या कहता है, निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग केवल पशु कोशिका के अंदर पाया जाता है? भी कोशिकांग केवल पशु कोशिका के अंदर पाया जाता है। राइट आंसर की अगर बात करें ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा हमारा लाइसोसोम भी। ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा लाइसोसोम भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कहता है, जीवन की मूलभूत इकाई क्या है? भी जीवन की मूलभूत इकाई क्या है? What is the basic unit of the life? Very very important question और सिंपल सा क्वेश्चन। राइट आंसर हो जाएगा सेल यानी कि कोशिका। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए भी, और इस टेस्ट सीरीज के अंदर आपको सारे के सारे क्वेश्चन कोशिका सिद्धांत संरचना कार्य से रिलेटेड मिलेंगे, जो एग्जाम के अंदर कहीं ना कहीं भी एक क्वेश्चन हर बार एग्जाम के अंदर आता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कहता है, शरीर में लगी चोट की मरम्मत के लिए किस प्रकार के सेल विभाजन का प्रयोग किया जाता है? शरीर में लगी चोट की मरम्मत के लिए किस प्रकार के सेल विभाजन का प्रयोग किया जाता है? राइट आंसर की अगर बात करें ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अभी केवल सम सूत्रण का भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कहता है, एक पशु के शरीर की सबसे बड़ी कोशिका इनमें से कौन सी है? अभी एक पशु के शरीर की सबसे बड़ी कोशिका, इन चार ऑप्शन के अकॉर्डिंग बताना आपको कौन सी हो जाएगी। पशु के शरीर की सबसे बड़ी कोशिका की अगर बात करें तो राइट आंसर हो जाता है हमारा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अभी न्यूरॉन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर एट क्या कहता है अभी, निम्नलिखित में से कौन सा एक कोशिका के अंदर अधिक मात्रा में होने वाला अणु है? अभी निम्नलिखित में से कौन सा एक कोशिका में अधिक मात्रा में होने वाला अणु है? क्वेश्चन नंबर एट की अगर बात करें कोशिका के अंदर सबसे ज्यादा अणु यानी कि वाटर, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल हमारा करेक्ट हो जाएगा अभी जल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कहता है, निम्नलिखित में से कौन सा कोशिका अंग पादप कोशिका में तो पाया जाता है परंतु जंतु कोशिका के अंदर नहीं पाया जाता, यानी कि पशु कोशिका के अंदर नहीं पाया जाता। निम्नलिखित में से कौन सा कोशिका का अंग जो पादप कोशिका में मिलता है परंतु जंतु कोशिका के अंदर नहीं पाया जाता। क्वेश्चन नंबर नाइन की अगर बात करें, राइट आंसर हो जाएगा अभी पादप कोशिका के अंदर ओनली क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है, न कि जंतु कोशिका के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टेन क्या कहता है अभी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हर बार एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आता ही रहता है अभी। निम्नलिखित में से कौन सा घटक पत्तियों को हरा रंग प्रदान करता है अभी, इन चार ऑप्शन के अकॉर्डिंग बताना है अभी कौन सा घटक पत्तियों को हरा रंग प्रदान करता है। राइट आंसर की अगर बात करें ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अभी, क्लोरोफिल। और लास्ट के अंदर कमेंट करके बताना भी आपके कितने क्वेश्चन ठीक हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है अभी, क्वेश्चन नंबर इलेवन, पौधों में कोशिका भित्ति का निर्माण करने वाले जटिल कार्बोहाइड्रेट को क्या कहा जाता है अभी। पौधों में कोशिका भित्ति का निर्माण करने वाले जटिल कार्बोहाइड्रेट को क्या कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर इलेवन की अगर बात करें, राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट, यानी कि सेलुलोज का भी। कोशिका में कोशिका भित्ति का निर्माण करने वाले जटिल कार्बोहाइड्रेट का सेलुलोज कहा जाता है भी। और ये क्वेश्चन HSC के अंदर बहुत बार रिपीट क्वेश्चन हुआ भी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या कहता है, सेलुलर और मोलिकुलर जीव विज्ञान का केंद्र पूछ लिया कहाँ पर अभी। सेलुलर और मोलिकुलर जीव विज्ञान का केंद्र कहाँ पर स्थित है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की अगर बात करें, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हैदराबाद के अंदर भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number thirteen, very very most important question, centre for DNA fingerprint and diagnostic कहाँ पर स्थित है अभी, कहाँ पर इसकी स्थापना है, स्थिति कहाँ पर हो जाएगी centre for DNA fingerprint and diagnostic की। राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अभी, हैदराबाद के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या कहता है, निम्नलिखित में से कौन सा शरीर के ऊतकों की वृद्धि के लिए भी, विकास के लिए और सुधार के लिए महत्वपूर्ण है। Very very most important question, इन चार ऑप्शन के अकॉर्डिंग बताना है अभी कौन सा शरीर के ऊतकों की वृद्धि, विकास और सुधार के लिए महत्वपूर्ण होगा। राइट आंसर की बात करें, इन सभी के लिए प्रोटीन की बहुत ज़्यादा जरूरत होगी। ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, प्रोटीन के निर्माण में आधारभूत इकाई होती है भी। बहुत बार एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आया, प्रोटीन का निर्माण करने के लिए आधारभूत इकाई क्या हो जाएगी, the basic unit in the formation of protein are, यानी कि amino acid. Option number A बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा भी, अमीनो अम्ल का प्रयोग होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, प्रोटीन बनाने के लिए अमीनो अम्ल कितने जरूरी हैं भी। बहुत बार एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आया है, प्रोटीन बनाने के लिए अमीनो अम्ल की संख्या पूछ ली जाती है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, बीस बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, अमीनो अम्ल मिलते हैं अभी किसके अंदर मिलते हैं? अमीनो अम्ल किसके अंदर मिलते हैं? ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अभी, प्रोटीन के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर एटीन क्या कहता है अभी, आनुवांशिकी उत्परिवर्तन इनमें से है भी। आनुवांशिकी उत्परिवर्तन इन चार ऑप्शन के अकॉर्डिंग बताना भी किसके अंदर होता है आनुवांशिकी उत्परिवर्तन। राइट आंसर की अगर बात करें क्रोमोसोम के अंदर यानी कि गुणसूत्र के अंदर, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन क्या कहता है, जीन परिवर्तन किस में होता है अभी, जीन परिवर्तन किसके अंदर होता है? राइट आंसर की बात करें, जीन की बात हुई है तो डीएनए के अंदर। डीएनए की फुल फॉर्म भी पूछ ली जाती है, कमेंट करके बताओ भी डीएनए की फुल फॉर्म क्या होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन किसने किया था? Very very most important question. DNA संश्लेषण का प्रतिपादन की अगर बात करें, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाता है, कोरनबर्ग के द्वारा भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन, मानव शरीर में क्रोमोसोम यानी कि गुणसूत्र की संख्या पूछ ली कितनी है अभी? छियालीस गुणसूत्र होते हैं और जोड़ों के अंदर बात करें तो तेईस जोड़े कंप्लीट होते हैं अभी, और जो बाईस जोड़े होते हैं वो नर और मादा दोनों के अंदर समान होते हैं। तेईसवां जोड़ा भिन्न होता है, यानी कि नर के अंदर एक्स और वाई और मादा के अंदर बात करें तो एक्स और एक्स भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू क्या कहता है, किसके द्वारा आनुवंशिकता के विज्ञान को आनुवंशिकी यानी कि जेनेटिक्स कहा गया था अभी? किसके द्वारा आनुवंशिकता के विज्ञान को आनुवंशिकी कहा गया था? Very very most important question, बहुत बार एग्जाम के अंदर रिपीट क्वेश्चन हुआ है और इस प्रकार के क्वेश्चन की आने की पूरी पूरी उम्मीद रहती है। तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अभी। तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अभी, डब्ल्यू बेटसन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number twenty three, R N A का मुख्य कार्य पूछ लिया अभी, आर एन ए का कार्य क्या होगा, यानी कि आर एन ए का मेन फंक्शन क्या हो जाएगा अभी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री की अगर बात करें, हमारा राइट आंसर हो जाएगा अभी प्रोटीन संश्लेषण में सहायता प्रदान करना, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल हमारे यहाँ पर क्या हो जाता है, करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, और इसके बाद जो आपकी क्लास होगी इंडिया जीके की टेस्ट सीरीज जो चल रही थी, test series number eleven most important question with detail explanation के साथ कवर करवाए जाएंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर क्या कहता है, राइबोसोम का मुख्य कार्य पूछ लिया क्या होगा अभी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, राइबोसोम का मुख्य कार्य पूछ लिया क्या होगा। ट्वेंटी फोर की अगर हम बात करें तो हमारा राइट आंसर हो जाता है अभी प्रोटीन के अंदर, यानी कि प्रोटीन संश्लेषण के अंदर राइबोसोम का महत्वपूर्ण योगदान है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, बहुत बार एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आया है और इस टाइप का क्वेश्चन आने की पूरी पूरी संभावना रहती है। आत्महत्या की थैली किसे कहा जाता है अभी? आत्महत्या की थैली किसे कहा जाता है? राइट आंसर की अगर बात करें ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अभी, लाइसोसोम को भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number twenty six, question number twenty six के अंदर बताना है भी निम्नलिखित में से हरगोविंद खुराना को किस आविष्कार के लिए सम्मानित किया गया था अभी। ट्वेंटी सिक्स की अगर बात करें राइट आंसर हो जाता है अभी प्रोटीन संश्लेषण के कारण, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल हमारा यहाँ पर क्या हो जाता है, राइट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी सेवन, सजीवों की क्या पहचान है भी, सजीवों की क्या पहचान होगी? Question number twenty seven right answer की अगर बात करें ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि सजीव होंगे तो उसके अंदर क्या होगी भी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन क्या कहता है भी, एक कोशिका साइटोप्लाज्म जिस झिल्ली से जुड़ी रहती है वह क्या कहलाती है भी। एक कोशिका साइटोप्लाज्म जिस झिल्ली से जुड़ी रहती है वह क्या कहलाती है। ट्वेंटी नाइन की अगर बात करें उसको बोलेंगे भी प्लाज्मा झिल्ली, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल हमारे यहाँ पर क्या हो जाता है, राइट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी, कोशिका गतिविधियां नियंत्रित की जाती है। क्वेश्चन नंबर थर्टी क्या कहता है, कोशिका गतिविधियां किसके द्वारा कंट्रोल के अंदर की जाती है। कोशिका गतिविधियों की अगर बात करें राइट आंसर हो जाएगा अभी न्यूक्लियस के द्वारा, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल हमारे यहाँ पर क्या हो जाता है, राइट हो जाता है। तो आज की क्लास के अंदर टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाए और ये वो क्वेश्चन थे जो कहीं ना कहीं आपके एग्जाम के अंदर हंड्रेड परसेंट देखने को जरूर मिलेंगे। क्लास कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताओ और आपसे यही उम्मीद है क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर।